मिठलेश चतुरवेदी मिठलेश चतुरवेदी जा चुके हैं तो लोगों को उनका नाम पता चल पाया है एक्टिंग से बे इंतिहा मोहबत करने वाले मिठलेश चतुरवेदी ने कुछ छोटे लेकिन यादगार किरदार जिये हैं और उनकिरदारों ने मिठलेश को आम लोगों के बीच एक जाना पहचाना चेहरा बना दिया था किसा टीवी आज आपको एक्टर मिठलेश चतुरवेदी की कहानी बताएगा मिठलेश चतुरवेदी फिल्मों में कैसे आए और क्यों ये फिल्म इंडिस्ट्री में अपनी बहुत जादा पहचान नहीं बना सके इन सभी बातों को आज हम और आप जानने समझने की कोशिश करेंगे यूं तो मिठलेश चतुरवेदी के बारे में बहुत जादा जानकारिया इंटरनेट पर मौजूद नहीं है लेकिन कुछ लोग दावा करते हैं कि मिठलेश चतुरवेदी का जन्म 15 अक्टूबर 1954 को हुआ था ये लखनव के रहने वाले थे लखनव से ही इनकी पढ़ाई लिखाई कम्पलीट हुई थी स्कूल के दिनों से ही मिठलेश नाटकों में हिस्सा लेने लगे थे और आगे चलकर नाटकों को इन्होंने अपना दूसरा प्रोफेशन बना लिया एक वक्त ऐसा भी आया था जब ये प्रोफेशनल थेटर का बहुत बड़ा नाम बन गए थे थेटर करते करते जब इन्हें काफी वक्त हो गया तो इन्होंने फैसला किया कि अब ये फिल्मों और टीवी पर भी अक्टिंग करेंगे और एक्टर बनने का खाब लेकर एक दिन ये लखनव छोड़ कर मुंबई आ गए मुंबई आने से पहले ये अपनी सरकारी नौकरी से इस भरोसे वॉलिन्टियरी रिटार्मेंट ले चुके थे कि रिटार्मेंट होने के बाद इन्हें पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी मुंबई आने के बाद मिधलेश चत्रवेदी को पहला ब्रेक मिला दूरदर्शन के शो उसूल में उस शो में डैनी मुख्य भुमिका में थे साथी टॉम ओल्टर टीनू आनंद और परिक्षित सहनी जैसे दिगज अभिनेताओं ने भी उस शो में काम किया था उसूल के बाद मिधलेश ने डीडी मेटरो के शो न्याए में काम किया मिधलेश अकसर कहा करते थे कि जितना सशक्त और मजबूत रोल इन्हें न्याए शो में मिला था वैसा फिर कभी इन्हें दोबारा नहीं मिला बात अगर इनके फिल्मी करियर की करें तो साल 1997 में आई फिल्म भाई भाई इनकी पहली फिल्म थी इसके बाद राम गोपाल वर्मा की सत्या में भी ये एक छोटे लेकिन नोटेबल रोल में दिखे फिर तो मिथलेश चत्रुवेदी की गाड़ी चल निकली इन्होंने ताल, फिजा, गदर एक प्रेम कथा, अक्ष, अशोका, रोड, कोई मिल गया, किसना, बंटी और बबली, क्रिश, हला बोल, क्रेजी फोर, अजब प्रेम की गजब कहानी, रेडी, फटा पोश्टर, निक 2021 में आई, फिजा में तपिश, जिसमें ये इमाम के रोल में निज़राए थे, मिथलेश चत्रुवेदी ने फिल्मों ही नहीं, टीवी पर भी काम किया था, या कहना चाहिए कि फिल्मों से भी ज़्यादा टीवी पर काम किया था, जी टीवी का पॉपलर कॉमिक शो नीली चत्री वाले में इनका निभाया आत्मा राम चौबे का किरदार हर किसी को पसंदाया था, टीवी के साथ साथ मिथलेश चत्रुवेदी ने कुछ वेब सिरीज में भी काम किया था, इनकी सबसे चर्चित वेब सिरीज थी स्कैम 1992 जिसमें इन्होंने दिगजवकील राम आनी बड़ी रोचक है, दरसल राकेश रोशन ने मिथलेश को फिजा फिल्म में देखा था, राकेश को उसी वक्त लगा कि ये एक बढ़िया एक्टर है और अपनी किसी फिल्म में वो इन्हें जरूर लेंगे, फिर जब राकेश रोशन कोई मिल गया बनाने की तैयारियों में लगे तो उन्होंने फैसला क्या कि कम्प्यूटर टीचर वाला ये रोल फिजा के उसी एक्टर को देंगे, लेकिन दिक्कत ये थी कि राकेश रोशन के पास इनका कोई कॉटेक्ट नमबर नहीं था, तब एक्टर रवी जहकड को बलाया गया, रवी जहकड मिथलेश के उन्हों से कहा कि इस एक्टर को बुला लो, इस तरह मिथलेश चत्रुवेदी कोई मिल गया फिल्म का हिस्सा बने, फिजा के बाद रितिक रोशन के साथ मिथलेश की ये दूसरी फिल्म थी, पिछले कई दिनों से मिथलेश चत्रुवेदी दिल की बीमारी से जूज रहे थे, मुंबई के कोकिला बेन धिरु भाई अंबानी होस्पिटल में इनका इलाज भी चल रहा था, कुछ दिनों पहले मिथलेश चत्रुवेदी को दिल का दोरा भी पड़ा था, तब ही से इला ये दुनिया छोड़ कर चले गई, मिथलेश की निज जिन्दगी की बात करें तो, उनका एक बेटा और एक बेटी है, उनके बेटे का नाम तो हमें नहीं मालूम चल पाया, लेकिन उनकी बेटी का नाम निहारिका चत्रुवेदी है, और उन्होंने आशीष चत्रुवेदी से शादी की है, आशीष चत्रुवेदी नहीं मिथलेश चत्रुवेदी की मौत की खबर को सोशल मीडिया के जरिये उनके चाहने वालों तक पहुँचाया था, कि साटीवी मिथलेश चत्रुवेदी को नमन करता है, और अभिने जगत में उनके योगदान के लिए उन्हें स सकतawiaए खता है, और अभिने चत्रुवेदी की मौत की खबर के जगत में Feed, übrigens मिथलेशन मौत की मौत की है, और अभिने जगता है, और अे जगता है, कि सकत्रुप झाटबे जहीं मिहलेदी को योगदी की खमने चत्रुवेदी को जगता है, झालों चतिक से जग wraps,